हेलो दोस्तों, वेलकम टू स्कूल नेशन। आज का हम लोग का जो पार्टनरशिप का टॉपिक है जिसका नाम है recording of partnership firms account, मतलब कि पार्टनरशिप के अंदर कौन-कौन से अकाउंट्स बनते हैं, कौन-कौन से खाते बनते हैं। अगर दोस्तों आपको ये बात पता ही नहीं होगी तो आपको आगे चल के बहुत दिक्कत होगी। अगर ये बात आपको सीक्वेंस में पता होगी तो आपको आगे अकाउंटिंग करने में बहुत आसानी होगी, ठीक है। दोस्तों हम लोगों को दो अकाउंट ऐसे हैं जिनके बारे में पढ़ना होता है, क्योंकि आपको इसमें काम तो नहीं है बट आपको कुछ आइटम्स ऐसे होते हैं जो उस अकाउंट में आते हैं जो कि आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ के अभी अभी आप आए होगे, ठीक है। आपने क्लास इलेवेंथ के अंदर उन अकाउंट्स के बारे में पढ़ा होगा, उसमें कौन सा आइटम किस साइड में जाता है आपको पता होगा, ठीक है। डेबिट साइड में क्या आता है, क्रेडिट साइड में क्या आता है, तो किस अकाउंट और किस आइटम की बात हो रही है हम लोग यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि पार्टनरशिप बिजनेस के अंदर आपको कौन-कौन से अकाउंट्स बनाने हैं एंड आपको किस-किस अकाउंट्स की नॉलेज होनी चाहिए। अगर वो नॉलेज आपको नहीं है तो आपको मे बी क्वेश्चंस को सॉल्व करने में थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है, तो वो दिक्कत आपको ना आए इसलिए हम लोग पहले ही उस अकाउंट्स के बारे में जान लेंगे और जब क्वेश्चंस आएगा तो वहां पे मैं आपको बताऊंगा कि मैंने आपको क्यों बताया था इस अकाउंट्स के बारे में, ठीक है। दोस्तों सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि अपना जो यहाँ पे अकाउंट्स बनता है, ठीक है, पहले आपका अकाउंट्स बनता है ट्रेडिंग अकाउंट, ठीक है ना। सबसे पहले हमको ट्रेडिंग अकाउंट बनाना होता है। दूसरे जो आपका अकाउंट्स का नाम है उसका नाम है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तीसरे आपका जो अकाउंट है उसका नाम है profit and loss appropriation account. चौथे जो आपका अकाउंट्स का नाम है वो है पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट। एंड दोस्तों आपके पांचवें जो बैलेंस शीट है ये आपका क्या है, बैलेंस शीट, जो कि पार्टनरशिप में आपको एग्जाम में बनाने की जरूरत तो नहीं है क्योंकि आपके एग्जाम में पूछता नहीं है, बट हम लोग बताएंगे कि बैलेंस शीट को कैसे बनाया जाता है, ठीक है। अब दोस्तों ट्रेडिंग अकाउंट क्या होता है, ट्रेडिंग अकाउंट का जो फॉर्मेट है वो हम लोग यहाँ पे नीचे देखेंगे, ठीक है ना। इसके नेक्स्ट पार्ट में ट्रेडिंग अकाउंट का क्या फॉर्मेट है हम लोग पूरा अच्छे से देखेंगे। अभी ये होता क्या है हम लोग इसको समझते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ट्रेडिंग अकाउंट जो है आपका, सबसे पहले हम लोग बनाते हैं ट्रेडिंग अकाउंट। जितने भी डायरेक्ट खर्चे होते हैं, जितने भी डायरेक्ट खर्चे होते हैं, यहाँ पे आप लोग देख लो, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। जितने भी बिजनेस में डायरेक्ट खर्चे होते हैं वो ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में आता है, ठीक है ना। जैसे कि opening stock, purchase, minus purchase, return. आपने क्लास इलेवेंथ में इसको पढ़ा होगा, आपको नहीं याद है कोई बात नहीं, आपको हल्का सा याद करवाएंगे बस, कोई काम उतना नहीं है, आपको आगे यूजफुल होगा, ठीक है। तो जितने भी बिजनेस में डायरेक्ट खर्चे होते हैं, डायरेक्ट एक्सपेंसेस, वो ट्रेडिंग के डेबिट साइड में दिखाते हैं। और दोस्तों क्रेडिट साइड में आपकी जो इनकम होती है, जैसे आपने कितना सामान बेचा, आपका सेल्स रिटर्न कितना आ गया, जिसमें से आपने सॉरी हाँ रिटर्न कितना आ गया, उसका दोस्तों कितना आपका क्लोजिंग स्टॉक बचा, ठीक है ना, ओके। तो मतलब कि क्रेडिट साइड में आपके इनकम की बात होती है, डेबिट साइड में आपके डायरेक्ट खर्चों की बात होती है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, अगर ट्रेडिंग अकाउंट का क्रेडिट साइड ज्यादा होगा और डेबिट साइड कम होगा, क्योंकि डेबिट साइड में होते हैं खर्चे, क्रेडिट साइड में होता है इनकम। क्रेडिट ज्यादा होगा डेबिट कम होगा तो आपको क्या हो जाएगा दोस्तों, आपको हो जाएगा ग्रॉस प्रॉफिट। क्या हो जाएगा आपको, ग्रॉस प्रॉफिट हो जाएगा। अगर आपका डेबिट साइड ज्यादा हो जाएगा, क्रेडिट साइड कम हो जाएगा, तो आपको लॉस हो जाएगा, जिसको क्या बोलेंगे, ग्रॉस लॉस बोलेंगे, ठीक है। तो जो आपका लॉस ऑफ प्रॉफिट आपका आता है, इसको हम लोग आगे के अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं। आपको याद होना चाहिए कि जब भी हम लोगों का ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस आता है, जैसे मान लो कि यहाँ पे आपका क्रेडिट साइड ज़्यादा है, डेबिट साइड कम, आपको ग्रॉस प्रॉफिट आ गया, ठीक है। जब आपको ये ग्रॉस प्रॉफिट आपको आता है तो इसको आप लोग प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में भेज देते हो। अगर आपको लॉस आता है, लॉस आता है तो आप लोग इसको डेबिट साइड में भेज देते हो, ठीक है ना। ओके, ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है। तो मतलब कि ये तो अपने को समझ में आ गया कि ट्रेडिंग अकाउंट जब बनाते हैं, ठीक है, जब बनाते हैं तो या तो ग्रॉस प्रॉफिट होगा या तो ग्रॉस लॉस होगा। प्रॉफिट होगा अगर आपका तो प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में आता है, लॉस होगा तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में जाता है, ठीक है, ये समझ में आ गया। अब दोस्तों बनाते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। क्या बनाते हैं? प्रॉफिट एंड लॉस। तो जितने भी इनडायरेक्ट खर्चे होते हैं उसका भी फॉर्मेट हम लोग देखेंगे। जितने भी इनडायरेक्ट खर्चे होते हैं वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में जाते हैं। जितने भी आपकी इनडायरेक्ट इनकम होती है वो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में आती है। इतना समझ जाओ कि जितना भी खर्चा इनडायरेक्ट खर्चा हो रहा है, ठीक है, एग्जांपल के तौर पे manager commission, interest, advertisement, insurance, rent, ठीक है ना, ये सब आपका कहाँ जाया है? आपका डेबिट साइड में जाया है। और जितनी भी आपकी इनकम हुई है, रेंट की इनकम, डिविडेंड की इनकम, ठीक है ना, कमीशन मिला आपको, तो वो आपका क्रेडिट साइड में आया है। तो भैया अगर क्रेडिट साइड ज्यादा होगा, डेबिट साइड कम होगा, तो आपको क्या हो जाएगा? आपको हो जाएगा नेट प्रॉफिट। उस प्रॉफिट को क्या बोलोगे? नेट प्रॉफिट बोलोगे। एंड अगर आपका डेबिट साइड ज्यादा हो जाएगा, क्रेडिट साइड कम हो जाएगा, तो आप उसको नेट लॉस बोलोगे। चलो उसको देख भी लेते हैं एक बार। यहाँ पे आपको प्रॉफिट आया तो इधर आ गया, लॉस आया तो इधर आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे आपका ये देखो, ये सारे आपके खर्चे हैं, ये सारे आपके क्या हैं? खर्चे हैं, ये सारे आपकी इनकम है। अगर आपका क्रेडिट साइड ज्यादा है, डेबिट साइड कम है, तो आपको क्या आ गया? नेट प्रॉफिट। डेबिट ज्यादा होगा, क्रेडिट कम होगा, तो आपको यहाँ पे देखोगे बाई नेट लॉस, ठीक है ना। ओके, समझ में आ गया आपको, ठीक है। तो ये तो अपने को समझ में आ गया, ठीक है। यहाँ पे देख लो, अगर प्रॉफिट एंड लॉस का क्रेडिट ज्यादा है, डेबिट कम, तो नेट प्रॉफिट, क्रेडिट डेबिट ज्यादा है, क्रेडिट कम, तो नेट लॉस, ये आपको आएगा। इसके बाद बनता है आपका profit and loss appropriation account. अगर आपको नेट प्रॉफिट आया होगा ना, तो उस नेट प्रॉफिट को आप पीआई एप्रोप्रिएशन के क्रेडिट साइड में दिखाओगे। नीचे देखो, ये है आपका पीआई एप्रोप्रिएशन। यहाँ पे जो आपको नेट प्रॉफिट आया है ना, इसको आप पीआई एप्रोप्रिएशन के क्रेडिट साइड में दिखाओगे। कहाँ दिखाओगे? क्रेडिट साइड में। कैसे दिखाएँगे, क्या करना होता है वो आपको मैं आगे बताऊँगा, टेंशन ना लो, ठीक है। अभी बस इतना समझो मैं आपको जो बताना चाहता हूँ, ठीक है। तो भैया जितना भी आइटम अगर आपका ट्रेडिंग है, क्रेडिट ज्यादा डेबिट कम ग्रॉस प्रॉफिट, डेबिट ज्यादा क्रेडिट कम gross loss, profit and loss है, क्रेडिट ज्यादा डेबिट कम तो नेट प्रॉफिट, डेबिट ज्यादा क्रेडिट कम तो नेट लॉस। जो नेट प्रॉफिट, इसका ग्रॉस प्रॉफिट यहाँ पे आता है, ग्रॉस लॉस यहाँ पे आता है, इसका नेट प्रॉफिट नेट लॉस आगे आता है। अगर आपका नेट प्रॉफिट आया है तो भी आगे आएगा पीआई एप्रोप्रिएशन के क्रेडिट साइड में, नेट लॉस आया है पीआई एप्रोप्रिएशन के डेबिट साइड में, ठीक है। ओके, अब जो पीआई एप्रोप्रिएशन अकाउंट है, यहाँ से बेसिकली आपको अच्छे से आना चाहिए। यहाँ दो अकाउंट की आपको हल्की फुल्की नॉलेज होनी चाहिए, हल्की फुल्की, ठीक है ना, क्योंकि कुछ आइटम ऐसे आपको दे देगा ना जो कि आपको प्रॉफिट एंड लॉस का होगा, तो आप सोचोगे अरे हमको तो याद ही नहीं है, इसलिए मैं आपको याद करवाऊँगा हल्का सा, बस काम भरेगा, उसका हम लोग आगे आएँगे। फिर भैया पीआई अप्रोप्रिएशन जब भी ये अकाउंट बनाएँगे तो बिज़नेस के पॉइंट ऑफ़ व्यू से सोचेंगे, पार्टनर की तरह मत सोचना, बिज़नेस के पॉइंट ऑफ़ व्यू से सोचना, ठीक है। तो जब इसको बनाते हैं तो अगर इसमें भी क्रेडिट साइड ज़्यादा हो गया, डेबिट साइड कम हो गया, क्या आइटम आता है, क्या डेबिट में क्या क्रेडिट में होगा, अभी आगे देखेंगे। सबका यही बता देंगे तो आगे जो बनाए हुए उसका क्या फ़ायदा बेटा, आगे तक का वेट करो। क्रेडिट ज़्यादा डेबिट कम तो प्रॉफिट, डेबिट ज़्यादा क्रेडिट कम तो लॉस हो जाएगा आपका, ठीक है ना, सिंपल सी बात है। फिर बनाते हैं हम लोग पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट। ये मैं आपको इसीलिए बताया हूँ ना कि आपको पता होना चाहिए कि हम लोग आगे कौन कौन से अकाउंट्स बनाने वाले हैं, ठीक है ना। तो ट्रेडिंग हो गया, पीएल हो गया, पीएल अप्रोप्रिएशन हो गया, फिर बनता है पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट। पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट दो तरीके से बनता है। जब पार्टनर्स का कैपिटल होता है फिक्स, जब पार्टनर्स का कैपिटल क्या होता है, जब पार्टनर्स का कैपिटल होता है फिक्स और जब कैपिटल होता है फ्लक्चुएटिंग। जब कैपिटल होता है फिक्स तो बनते हैं दो अकाउंट, कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट। जब होता है फ्लक्चुएटिंग तो बनता है एक ही अकाउंट जिसको बोलते हैं कैपिटल अकाउंट। इस बात को याद रखना, एग्जाम में वाइवा में पूछा जाता है कि जब पार्टनर्स का कैपिटल फिक्स होता है, ठीक है, तो दो अकाउंट बनते हैं, कैपिटल और करंट। जब कैपिटल आपका फ्लक्चुएटिंग होता है तो बनते हैं एक अकाउंट। अगर क्वेश्चन में नहीं पता कि भैया कैपिटल फिक्स्ड है कि फ्लक्चुएटिंग है तो उसको फ्लक्चुएटिंग मानते हैं और बनता है बस एक अकाउंट, कैपिटल अकाउंट, ठीक है। लास्ट में आपका बनता है बैलेंस शीट, ठीक है ना, कितनी एसेट्स बची है, कितनी लायबिलिटी है, वो सब उसमें दिखा देते हैं, ठीक है। तो ये था आपका यहाँ पे आज का चीज कि भैया कितने अकाउंट हम लोग को पढ़ने हैं, क्या क्या चीजें होती हैं, आगे कैसे बनाते हैं। एक होता है ट्रेडिंग अकाउंट, दूसरा होता है पीएल अकाउंट, तीसरा होता है पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट, चौथा होता है आपका क्या बोलते हैं पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट, जो कि दो तरीके से बनता है, जब पार्टनर का कैपिटल फिक्स होता है, जब कैपिटल फ्लक्चुएटिंग होता है। फिक्स होता है तो दो अकाउंट, कैपिटल करंट, फ्लक्चुएटिंग होता था तो एक अकाउंट, ठीक है। एंड लास्ट में आपका बैलेंस शीट बनता है, ठीक है। तो दोस्तों बस यहाँ पे टॉपिक आपका खत्म हो जाता है। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे कि ये ट्रेडिंग अकाउंट क्या होता है, इसका फॉर्मेट क्या है, कौन से आइटम किस साइड जाते हैं, ठीक है ना। ओके, बहुत जल्दी हम लोग ट्रेडिंग अकाउंट का यूज करने वाले हैं एक क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। तो दोस्तों ठीक है, मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.